हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope अच्छे ही होंगे <laughs> क्योंकि रोज़ मेरी आवाज़ तो आप सुनते ही हैं। आज का वीडियो मैं स्पेशल उन लोगों के लिए बना रही हूँ जिन लोगों का इंडिगो और हिना मेरा वीडियो देखने के बाद में काफ़ी कंफ्यूजन क्रिएट हो गया कि मैम इंडिगो केमिकल है, कुछ लोगों ने हमें मना किया है नहीं लगाने के लिए, तो उन लोगों के लिए आज का वीडियो है स्पेशली, क्योंकि मैसेंजर पर जब मेरे पास मैसेज आते हैं ना तो हर किसी का रिप्लाई लिख कर देना बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए, क्योंकि ऑलरेडी इतने सारे क्वेश्चन होते हैं फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, तो मैं रिप्लाई नहीं कर पाती। तो सोचा एक छोटा सा क्लिप बना के आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। देखिए, लास्ट जनवरी में मैंने कलर छोड़ा था, तब से लेकर टिल डेट आज तक मैं इंडिगो और हिना और वो जो सारी हर्ब्स जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी वो रेगुलर लगा रही हूँ। मेरे बाल जो है ख़राब कुछ भी नहीं हुए, अच्छे अच्छे और अच्छे होते जा रहे हैं। अभी आप लोग आप लोगों को शायद याद भी होगा जब मैंने हिना इंडिगो एप्लीकेशन वाला अपना वीडियो डाला था तो किसी साहब ने कमेंट किया था कि मैम नए नए एक्सपेरिमेंट मत करिए, <laughs> गंजी हो जाएंगे। तो देखिए गंजी तो नहीं हुई भगवान की कृपा से। हाँ, बालों की ग्रोथ बहुत अच्छी हो गई, बालों की क्वालिटी वापस आ गई जो बचपन में हुआ करती थी। बहुत ही सॉफ्ट और महीन वाला बाल हुआ करता था मेरा, बहुत लंबे बाल हुआ करते थे, तो लंबाई मुझे अब नहीं चाहिए, मुझे संभाले नहीं जाते इतने लंबे बाल। तो मैं अभी आज ही मतलब ट्रिमिंग आजकल मैं कराने वाली हूँ, तो मैंने सोचा आपको लोगों को बता दूँ कि देखिए बाल मेरे सही सलामत हैं, कलर बहुत अच्छा आता है। देखिए ना तो मैंने जैसे आपके साथ पहले कहा था कि ना ही तो जेड ब्लैक होता है ना ही रेड होता है, मिक्स कॉम्बिनेशन आता है जो कि बालों का बहुत खूबसूरत कलर होता है। मेल एंड फीमेल दोनों लगा सकते हैं, क्योंकि इंडिगो पाउडर भी बेसिकली हर्ब्स ही है। देखिए वो नील पत्ती पाउडर है और जो नीला रंग छोड़ता है, जैसे हिना ऑरेंज या लाल रंग छोड़ती है, वैसे ही नील पत्ती पाउडर जो होता है नीला रंग छोड़ता है। बालों पे एप्लीकेशन ख़राब है उसका, देखिए मेरे बाल तो ख़राब नहीं हुए हैं और तकरीबन 40 लोगों के पास मैंने पूरा पैक भिजवाया है जिसमें सारी हर्ब्स हैं, हिना है, इंडिगो है, वो सारे लोगों ने अप्लाई किया है और टच वुड सबके रिव्यू बहुत अच्छे हैं। आ, मतलब मैं अभी मौका लगेगा तो आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करूँगी। फ़ोटोज़ तो देखिए उनके हैं मेरे पास, लेकिन फ़ोटोज़ मैं नहीं डाल सकती हूँ फेसबुक पर, तो उन लोगों से रिटर्न में रिव्यूज़ लेकर आप लोगों को ज़रूर शेयर करूँगी कि उनके साथ क्या चेंजेस आए उनके बालों पे, और उनकी फैमिली में भी कई लोगों ने अप्लाई करना शुरू किया है। ट्रस्ट कब होता है आपको किसी भी प्रोडक्ट पर? जब रिपीटेशन में कोई उस चीज़ को मांगता है। तो देखिए मुझे तो लगाते हुए डेढ़ साल हो गया, डेढ़ साल से भी ज़्यादा हो गया। जैसे मैंने आपको शेयर किया, मेरी ही फैमिली के तीन चार मेंबर्स हैं, हम लगा रहे हैं और किसी के भी साइड इफ़ेक्ट नहीं आया था, तभी मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। जैसे गार्डनिंग में मैं हमेशा जब गार्डन में कोई भी चीज़ अप्लाई करती हूँ, उसके रिज़ल्ट देखती हूँ, उसके बाद आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सेम चीज़ मैं बॉडी हो या स्किन हो, सारी चीज़ें अप्लाई खुद करती हूँ। रिज़ल्ट मुझे पता होता है पॉजिटिव ही आने वाला है, क्योंकि मैं कोई भी केमिकल नहीं लगा रही हूँ। देखिए, जहाँ पर भी आपने कोई भी केमिकल को छोड़ा, समझ लीजिए रिज़ल्ट पॉजिटिव ही आने वाले हैं, क्योंकि नेचुरल चीज़ मुझे नहीं लगता नुकसान करेगी आपको। ये मेरी सोच है और फुल ऑफ़ पॉजिटिविटी के साथ लगाएँगे तो जैसे गार्डन में मैजिक हुआ है, वैसे आपकी स्किन पर और बालों पर भी होगा। <laughs> तो प्लीज़ ज़्यादा बहम मत पालिए। अगर मैंने कभी किसी से ये नहीं कहा कि मेरे से बोलिए आप कि मेरे थ्रू जहाँ से जा रहे हैं आप उनसे लीजिए, मैंने कभी नहीं कहा। मैं सिर्फ़ इतना कहती हूँ कि जहाँ से हमारे पास आ रहे हैं क्वालिटी पर मुझे पूरा भरोसा है, क्योंकि प्योर है, कोई केमिकल नहीं है। सबसे बड़ी बात है उसमें कोई केमिकल नहीं है। इसलिए मैंने रिकमेंड किया था कि अगर आप लोगों को चाहिए तो आप मुझे बोल सकते हैं, आप लोगों को मिल जाएगा। प्राइस लिस्ट मैं मैसेंजर पे दे ही देती हूँ, जो भी कोई माँगता है तो। आप लोगों को ठीक लगता है तो आप लीजिएगा, किसी को भी फोर्स नहीं है। बस जहाँ से भी आप ले रहे हैं प्योर चीज़ लीजिएगा। खासकर इंडिगो का ध्यान रखिएगा। इंडिगो जो है एमिनो मिक्स किया हुआ आता है। अगर वो आपके बालों को आ, मतलब खाली इंडिगो लगाने पर भी अगर काला कर रहा है आपके बालों को तो कभी मत लीजिएगा, क्योंकि इंडिगो काला रंग नहीं छोड़ता है, इंडिगो नीला रंग छोड़ता है। अगर वो नीला रंग छोड़ रहा है तो डेफिनेटली उस वो ओरिजिनल है। और एक ऑक्सीडाइज़ का मैंने वीडियो यूट्यूब पर डाला है, ऑक्सीडाइज़ ना हुआ हुआ हो तो वो देख लीजिएगा, बाकी आप कहीं से भी लेकर अप्लाई कर लीजिए। ये बस मैं गारंटी दे सकती हूँ आपको कि बालों की क्वालिटी ख़राब नहीं होगी। हाँ, कुछ लोगों ने बोला था कि मैम लंबा मेथड है आपका, तो देखिए मेरा मानना है कि आप जब तक किसी भी चीज़ में एफर्ट्स नहीं डालेंगे, टाइम नहीं देंगे, तो एकदम से क्विक रिजल्ट तो सिर्फ आप कलर लगा के ही पा सकते हैं कि आपने कलर लगाया, मतलब केमिकल लगाया, पंद्रह मिनट में आपके बाल काला हो गया और आपने वॉश किया और जयराम जी की। <laughs> बट देखिए मुझे लगता है कि कोई हम इतनी सारी हर्ब्स मिला के हिना एप्लीकेशन कर रहे हैं बालों पे, तो तीन घंटे सर पर रख के यार कम से कम शरीर में तो जाने दीजिए ना उन हर्ब्स का जो भी एक्सट्रैक्ट निकल के जा रहा है। ये मेरी गारंटी है, नुकसान कुछ भी नहीं करेगा, फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। तो भैया मैं तो देखिए, मैं और मेरे साथ तकरीबन जिन चालीस लोगों के पास गया है उन लोगों ने तो केमिकल को छोड़ दिया है और मैं बहुत खुश हूँ। ये मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट है कि उन लोगों ने मेरे कहने के बाद ये सब शुरू किया, बालों की क्वालिटी अच्छी हुई, केमिकल को छोड़ा। और आपको पता है जब हम केमिकल को अपने पास से हटाते हैं ना तो एक नेगेटिव एनर्जी को हटाते हैं। <laughs> तो जब आप कहेंगे हर बात में एनर्जी ले आती है, यस, केमिकल की एनर्जी नेगेटिव होती है। तो आप मेरे कहने से नेचुरल चीज़ों को अप्लाई करके देखिए। और जिन्होंने प्लीज़ कलर अप्लाई करना जस्ट शुरू किया है या एक आध साल हुआ है, छोड़ दीजिए, नहीं तो आपके सारे बाल सफ़ेद हो जाएंगे। क्वालिटी तो ख़राब होगी ही होगी।
लेकिन आपके बाल सारे सफ़ेद भी हो जाएँगे। तो अगर सफ़ेद होने से बचाना है, क्वालिटी अच्छी रखनी है, थोड़ा सा टाइम दे दीजिए। वीक में आप तीन चार घंटे तो अपने बालों के लिए निकाल ही सकते हैं। कितना भी बिज़ी स्केड्यूल हो, आप काम करते करते भी लगा सकते हैं। देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। समर में थोड़ा दिक्कत आता है क्योंकि वो बहने लग जाती है, आ, लेकिन अगर विंटर्स हैं या मौसम थोड़ा अच्छा है, आपके यहाँ ठंडा मौसम रहता है, तो आप उसे लगाकर घर का काम करिए, मस्ती से कुछ भी <laughs> करिए, गार्डन में काम करिए, हो जाएगा मैनेज। तो प्लीज़ देख लीजिएगा। और अभी मैंने लेटेस्ट सारे कन्फ्यूज़न को क्लियर करते हुए लेटेस्ट वीडियो यूट्यूब पर डाला था, आ, उसका लिंक मैं कमेंट बॉक्स में दे दूँगी, तो देख लीजिएगा। और प्लीज़ अप्लाई ज़रूर करिएगा। मेरे कहने से आपके नेचुरल बाल जो वापस आपके भी बचपन में हुआ करते होंगे, हो जाएंगे। आज का वीडियो इसीलिए डालना था एक पॉजिटिव रिव्यू के लिए कि भाई मैं पूरी तरीके से सेटिस्फाइड हूँ, पूरा डेढ़ साल से ऊपर हो गया है, तो आप लोग भी अप्लाई कर लीजिएगा। I hope मेरे कहने से आप कर लेंगे। <laughs> Thank you for watching. Channel पे बने रहिएगा। और शैम्पू नहीं बनाया है तो बना लीजिएगा, स्क्रब नहीं बनाया है तो बना लीजिएगा। Thank you for watching.